एक सेट और देख लेते हैं जाते जाते क्या दिक्कत है भाई मैंने बोला जितना सीखे उतरा का मैं एक Redmi 7A और देख लिया 8A देख लिया 8A में NC है अब 6A देख लिया 6A में है 5A देख लिया 5A में है चलो 7A देख लिया तो 5A से 8A कम्प्लीट देख लेंगे फिर्टा जो कि हमारा CPU में जा रहा है दोस्तो अगर ये रजिस्टर भी निकल गया तो भी आपका फॉल्ट बन सकता है नेट्रक का आप बात को समझे मेरी नोटिस कीजे एट वॉल्टे डिवाइडर सर्केट बनाया जा रहा है और उसके बाद एक रेजिस्टर जीरूम्स का यहां लगाया जा रहा है और जिस पर लिखा जा रहा है एंटीना चेक तो सब्सक्राइड डिवाइडर सर्केट आपको बताता रहेगा अपने चैनल के मादब से और आपको इन्वाइड करेगा आपको और सीखने की अगर लालच होना तो भाईया आओ हमारे पास इंस्ट्टूट में और कह रहा हूं मैं जैसे कि चार दिन मैं आपको बिलकुल पर लाखिस या आपको पड़ाऊंगा आप बिलकुल सुनते हैं सिर्फ अपनी जित के जित है मेरा फिटूर जित है मेरा कुरूर जित है मेरी जुर्ड दोस्तों आज फिर से एक नैट्रक के लिए धमाकेदार यूड़ लेके आया हूं जैसर की धमदेल देखे रहे होंगे कि यह बात आप नैट्रक में साइधी जनते होंगे और यह बात सच कहे रहा हूं मुझे कमेंट करके बताएगा जो मैं पढ़ा रहा हूं आप मैं से किनकी लोगों को पताता है आप यह चाहें तो यह वीडियो को स्किप कर सकते हैं और नहीं पता है तो दोस्तों इसको पूरा देखे और अगर पता है तो मैं चाहूंगा एक बार मेरी नज़र से देखे हो सकता है कि आपका और इंप्रूब्मेंट हो जाए दोस्तों इससे डिलीकॉम ऐसा ही नहीं नहीं और आधुनिक और एडवांटेश सर्किट आपको बताता रहेगा अपने चैनल के मादम से और आपको इन्वाइड करेगा आपको और सीखने की अग प्रण टेस्टिंग से लेकर सीप्यू निकालने तक पावर निकालने तक चार दिन में अगर नहीं सीखाना तो चले जाना पूरा पैसे लेकर और दोस्तों आप प्लीस मैं सभी से विंती करूंगा और यह बुलूंगा कि आप प्लीस जो जो एक यह बंदा वीडियो देख में रहा है में पिल्डूग में जांग नीचे लिंक दे रहा हूं सीधे उस लिंक को क्लिक करो और हमारे फेस्टिंग में जदकिर अभी 28 टूर के बैचो के स्टुडेंट के जोस देखो और हर दिनके उसके चार या नहीं और हर दिनके उसके आठवा लाइव देख देखे तो आठ बाल लाइब आता में एक दिन में और देखिए रात में और खास वर्पया रात के आठ से बारा बजे के बीच का लाइब देखिए और देखिए कि उनमें कितना जोस है तो चलिए दोस्तों आज ये मैं वीडियो चालू करना चाहूंगा नेटर के एक अनसुलची कहानी जो लोगों से नहीं सुलचती है नेटर के एक ऐसी सप्लाई जो बहुत कम लोगों को पता है आई योज नेटर के सप्लाई की बात करेंगे जिसको मैं कहता हूं एंटीना चेक सप्लाई आप नोडिस करो जिसको मैं कहता हूं एंटीना चेक सप रहा है वो भी More CPU को जा रहा है CPU उसको भी डिडट कर रहा है और अगर वो सैंस के सीपी देट अगर आप यह बात नहीं जानते हैं तो भीया आपका नो सर्वेस ingo आपका CPU आपका CPU वो एंटिना को सेंसी ना कर रहा हो और यही रीजन होगा आप WTR में विल्टेज धूर रहे होंगे यह वीडियो आप लोगे लिए है बहुत पूरा देखेगा आईये मैं इसको स्पिलेन करता हूं पहले मैं एक श्केमाटिक बनाकर स्पिलेन करता हूं पर तक्रीवन 2 स्केमाटिक में हम्हें इस प्राने और नए में एक त्रीज आप जासे आप पर आप नोटिस किजा आप आ में supply है तो यह आपका subboard है यह आपका mainboard है ठीक है तो subboard में आपने देखा होगा antenna socket होता है उसके बाद में आपके components होता है जैसे series में capacitors हो गए या आपके registers होता है इस तरीके से component होते हैं और फिर एक antenna socket होता है और पैलर में आपकी इस तरह के coil लग जाती है अगर आप जानना चाहते हैं कि पैलर में coil क्या काम कर रही है तो सर मुझे comment करके बताइए मैं इस पर बहुत अच्छा एक video बनाऊंगा क्योंकि मैं अपने student को तो बहुत डीप लेवल पर समझाता हूं आप लोगों के लिए तोड़ा knowledgeable का video जरू बनाऊंगा यहां से फ्रिक्वेंसी जो निकलती है जो आरेक्स आप नोटिस करते होंगे यहां से आरेक्स जाती है और टीएक्स आती है तो बिसीकली पी आरेक्स इस तरह से यहां पर सप्लाई बनती है यह सप्लाई यहां जो जिसमें आप देखेंगे कि टीएक्स बहार निकल रही है और आरेक जा रही है तो जब भी भी हम कॉलिंग करते हैं क्उलिंग की टाइम पर जैसे हमें phone फोन बसता है जो veb हमें रिसीव हो रही है वह OC प्लाइ करते हैं सप्लाइब सप्लाइ न भी भी सप्लाइब सप्लाइद इंस धांस भीडियंग सफाइए तो basically supply यहां से आती है और इसमें series में वो component frequency based filter component लगे होते हैं अब मैं बात करूँगा इसके बाद क्यूंकि अभी ये terms में बात कर रहा हूं 5A में ऐसा दो-दो antenna हर जगे तो नहीं लगे होते हैं अगर बात करूँगा तो वहां पर आप देखेगा दो antenna आपको देखने को मिलेंगे और उसके बीच में नहीं capacitor देखने को मिलेगा इस तरीके से फिर उसके बाद आप नोटिस कीजिएगा आपको coils और फिर आपको capacitor और उसके बाद फिर वो supply अपनी में जो उसकी FEM IC है जिसको कमेंट करके बताएगे मैं इसके लिए भी एक बहुत अचा वीडियो बनाऊंगा अब बात करतें दोस्तों अगर देखा जाए तो supply के बहुत इतनी ही समझाते हैं बहुत से लोग या बहुत इंस्टिटूट वाले बट supply दोस्तों इससे कहीं और ऊपर है आप नोटिस कीज तो मैं इसको एक सेकेंड कलर से लेना चाहूंगा देखे फिर से रेकिए दोस्तों ताकि आप इस डिवाइडर सर्केट को अच्छे समझ सकें तो एक रिजिस्टर ये और एक रिजिस्टर ये आप नोटिस कीजिए एट वूल्टे डिवाइडर सर्केट बनाया जा रहा है और उसके बाद एक रिजिस्टर जीरो उम्स का यहां लगाया जा रहा है और जिस पर लिखा जा रहा है एंटीना चैक ठीक है और बेसिकलिए अगर मैं बात करों यह और यहां पर इसका वोल्टे इन और जिसको यहां पर एक 1.8 वोल्टेस की लाइन दे जा रही है जो की ए अगर हम उविस है कि हम समझते हैं कि जब आंटीना लगता है या लग दिना लगाते हैं तो यह चो लाइन होती यह लो है इस सीडेम पर भीब यह पर बसी कestarप यह लग्र नहीं होती है संफेंभड इस वाल इसका मिलता है तो हम यह समझते हैं किसको एक ग्रौण जैसा मिल रहा है मिलाxico कि जो कि बीप ग्रावपर तो यहां पर आगर आपवाय सब्सक्राइब होता है वह चुछ वोल्टेज सेंस होता है और ये सेंसिंग ना CPU को जाता है आप CPU को जैसे वोल्टेज मिलता है तो CPU को समझ में आता है कि antenna लगा हुआ है और अब सब तरह के frequency network के जितने भी section से उसको activate करना है मलब आप देखा जाए तो sequence शुरू हुआ actual में यहां से और उसके बाद में फिर PFO बचाता है PFO पे WTR power deduction की भी line होती है जिसके लिमें special एक video बनाऊंगा कि power deduction की line भी बहुत important होती है जिसके अंदे एक switcher भी होता है अगर वो switcher भी खराब होगा तो भी आपका no service आजाएगा WTR voltage नहीं बनाएगा एक video में इस पर बनाऊंगा कि WTR क्यों voltage नहीं बनाता है यार तीनी चीज है components, ICO connectors और अगर बात करें हमको क्या चोटी चीज नहीं दिखाई ज़री है वो है mid layers और आप इन तीनों चीजों पर काम कर दे रहे हैं पर आप mid layers पर काम नहीं कर रहे हैं in between ICO के communication line आप communication line पर जिस दिन काम करना चालू कर देंगे दोस्तों आप success हो जाएंगे आप अपनी live में बहुत achievement कर लेंगे आप बहुत सारे फोन मना लेंगे आपको तीसरी तीसरे से भी पूछने की ज़रूरत नहीं कि दोस्तों की सार इसमें क्या है हाँ एक सर का होना एक गुरू का होना तो मेरे साथ बहुत जोरी है Cal Karen जोटेजिये घर में वावाप दुकान में गुरू का होना बहुत दर्ट जोरी है तो यह बात धानक के ना इसलिए गुरू अपने सर पर हमेशा रखना आप बात करते हैं जैसे कि आपने मैं ये लाइन समझाई आई इसको मैं समझाने की कोछिश करता हूं दोस्तों, नोटिस करो, यहां पर जैसे मैं दो फोन लूँगा, मैंने क्या बोला था यह थोड़ा सा लंबा हो सता है, वैसे मैं लंबे वीडो बनाने के पच्छ में रहता हूं कि यह पुब्लिक देखती निया, आप नोटिस किजेगा, दोस्तों यहां पर ना, सबसे पहले म बात करूंगा, द Tenna Secrets, अब अगर मैं य कि ग्राउंन साथा इखाता करोंगा, तो यहां पर है लगए तो इस Ein numéro बॉल्लिक किको ऐहां तो यह था ST, यहां पर आ गया, आप नोटिस किजेगी, अभी इस Yan réfl Sn, पीएफ लगा हुआ 해주 एक पीको फराइट पीएफ लगा हुआ इργ Sub volt कि हुआँ चरो यह एक पर कुछ पाइलर में में लगें जो sigma लगने के बाद अब देखे दोस्तों यह जो यह मोड़न रही है यहरी त्यारेक्स प्राइमेरिटी आर्रेक्स रिख जिसमें हमारा रिशीविंग और ट्रांस्मेटिंग दोनों चल रहा है ठीक है सो यह प्राइमरी टीरक्स लाइन एंटीना और यही एंटीना लाइन हमारी FEM IC को कनेट होती है आप नोटेस करो जिसमें भी एक सीरीज में लगा हुआ है और यह हमारा FEM IC है जिसमें आप जाके देखे तो यह एंटीना का पॉइंट बन जाता है पर दोस्तों इस लाइन पर अगर आप मैं पीछे फिर से दिखा हूँ तो आप नोटेस करो इस लाइन पर आप यहां पर एक सड्क्र पाएंगे यहां पर यह बात करों यह सड्क्र पाइंगे अब यह जो बौट कैसे कि एक लौट एरा से यह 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 संड्चेlar की ground ठीक है एक ऐसा ground एक्ट करेगी अगर मैं बात करूँ पर दोस्तों अगर इसमें आप देखें तो एक 10K का रिजिटर यहाँ लगा है और एक 100K का रिजिटर यहाँ लगा है हम देखेंगे यहाँ पर कितना voltage बनता है और आप दो करेंगे कि यहाँ पर 1.8 voltage ड्राइब हो राहा है जो कि is coil के थुरु अगर यह रजिस्टर भी निकल गया तो भी आपका फॉल्ट बन सता है ने ट्रक का आप बात को समझे मेरी जो की यहां पर यह रजिस्टर के लगे होना बहुत जॉड़ जॉड़ी है इसको पावड घॉरी है अगर अब मैं बात करूंगा एक फुडू की सकते हैं आप यहां पर ठीक है अगर मैं बात करूंगा यह एंटिना लाइन कहां जा रही है तो अगर मैं इसको टच करता हूं और इसको आगे बढ़ाता हूं तो नोटिस किजेगा यह देखे जी पी आयो जनल परपस इन आउट अगर मैं बात करूंगा तो यह आपके CPU की लह है और यह CPU के अंदर से आप देखें यह CPU के अंदर से जा रही है कि इसको सेंस लाइन मिल लए है दोस्तो 90% यहां पर आपर अलग ही बना है यहां से यह जो यह जा रहे हैं उसको यहां दिखाए गया है जो यहां जा रहे हैं को कहीं भी दिखाए गया है अगर मैं बात करूं इसके कितना यहां पर voltage divider अट्यों बन रहा है मर लाव जो व्ल्ट डिवाड़ शर्किट है वह अच्छल में कितना वोल्टेज यहां पर दे रहा है तो यहां पर हम कैल्कुलेशन कर लेंगे तो हम क्या करेंगे हम यहां पर सब्सक्राइब बल्टेज डालेंगे जो की R1 था उसका 100 K कि और और अर्टू था उसका 10 K तो के लिखने की विजरूरत नहीं है दोनों को ओम से रहने तो क्योंकि बात एक ही है और यहां पर यहां पर हम वोल्ट लिखेंगे वोल्ट उसका 1.8 यह ता 100 यह ता 10 अब यहां पर निकालेंगे 0.09 अब नोटेस करो 0.09 तो बिसिकली दोस्तों यहां पर जो सेंस होना चाहि कितने लो हैं पर यह होना चाहिए दोस्तों यह 00 नहीं होगा तो अगर मैं इसी को एक दूसरे और स्केमाटिक में इस्प्लेंग करूं तो आईए यहां पर हम बात करते हैं और रेडिये खुला हुआ है आपको मैं दिखाता हूं यहां पर नोटिस किज़ेगा देखें तो यहां पर मैं एक रेड्मी का यहां पर मैं एक रेड्मी का एटे लेना चाहूंगा देखेंगा यह देखें यह रेड्मी का एटे लिया अब देखें यहीं पर मैं इसके एंटीना सॉकेट में जाना चाहूंगा नोटिस किज़ेगा यह देखें यहां पर भी द एंटिन्य अक्राइस कहां में इसको क्लिक करूं सटाइस कीजई तो दूसस्तो आप नोटिस कीजए यहां पर यह Maynon गया यह आपको दिखाई दे रहा होगा मैं स्कुत में जूम कर देताउ हैं अब इसके बाद यह अपका एक औहरा एंटिना यहां पर यह देखो 2700 एक एंटिन यह आ रहा है जिसको आप देख रहे हैं कि सीरीज में कैपसिटर लगा हुआ है हम इसको बाइपास भी कर सकते हैं बर जंपर बाणने से बाइपास करने से नेट्रक वीक भी हो सकता है ठीक है और ऐसा नहीं है कि नेट्रक वीक आपके उसी जगे हो जहां करें हो सकता है कि आप टावर के पास करें हो जैसे आप टावर से दूर जाओ के हो सकता है वीक हो जाए ठीक है तो आप नोटिस करो यह कोईल है कैपसिटर है कोईल है कैपसिटर है और यहां पर यह देखो एंटिना पर लाइन आ गई सो अब हम देखेंगे कि यहाँ पर कॉन सी लाइन जो है यहाँ आ रही है तो मेन एंटीना को पक्ड़ेंगे और यहाँ पर आच्छा यह देखो यही पर नीचे यह लाइन मिल गई है आमें दोस्तों आप नोटेस करो यहाँ देखो यह लाइन नीचे से यहाँ पर आ रही है पर यही चीज रैड्मी kee 8 में आप देखो यहां पर अंसि लिखा हुआ है इसका मतलब यह ऐ है इसका मेरेके इनसी तो यह 59 ड़िखा हुआ है एन खेब अंटिन मैं अच्छल बता रहा हूं कि यार क्योंकि कोई भी सप्लाई अगर है तो चेक करना बहुत जड़ा जूरी है क्योंकि तो को फॉल्ट कहीं से भी आसता है और वह कहीं हमें सब पता होना चाहिए ठीक है अगर मैं बात करूंगा इस 6े में यह मीडेटेक का प्रोसेसर है और आप नोटेस करो आपको यहां पर एक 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 सॉकेट जाऊंगा और यहां पर देखे दो तीनों चीज लिखी हुई है यह यह हाई मिड और लोवर भैन तीनों है प्रामरी आन्टीना दिखाई दे रहा है एक सीरीज में क् zombies है और देखो यहां पर भी आप नीचे नीचे एक एक अन्टिना एक एक दीपीडीटि अगर हम बात करें एक IC में जा रहे है जो DPDTIC है जिसके वारे में मैं आगे explain करूँगा यह DPDTIC क्या काम करती है तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर देखो यह देखो यह मिल गया है divider circuit तो आप देखो यह divider circuit और यहाँ पर बस circuit का नाम का coding बदल दिया है और यहाँ पर register है क्योंकि यहाँ पर NC नहीं किया गया है VPL underscore bus यह मतलब बस एक supply प्रोटोकोल होती है और यहाँ पर LTE V voltage MIPI मतलब यहाँ पर हमें एक voltage दे दिया गया है अगर मैं यहाँ पर देखो क्या इस MIPI को आगे क्या code किया गया है और देखेंगे यह line यह पावर यहाँ पर भी आप notice किजेगा VIO ओके तो notice किजेगा दोस्तों यह जो एक switch लगा हुआ है 1.8 voltage की line है यहाँ पर देखें एक VIO की line के साथ connected है तो basically यहाँ पर जो voltage आ रहा होगा वह 1.8 voltage आ रहा होगा जो कि आप notice करो कि यहाँ पर MIPI लिखा हुआ है notice किजेए दोस्तों यह एक DRX switcher IC है जो कि band 2, band 40, band 8, band 8 की switching के लिए लगाई गई है और यहाँ पर देखो band 3, band 1, band 4 so basically बहुत सारे band इस IC से switching होके पास हो रहे है तो basically यह जो यहाँ पर 1.8 voltage दिया गया है और यह 1.8 देखें पूरे ने ट्रक में घूम रहा है यह 1.8 आप देखेंगा तो पूरे ने ट्रक में घूम रहा है यह PFO में भी आया था यह 2G PFO में भी आया था यह 4G PFO में भी आया था चले ठीक है सो एक सेट और देख लेते हैं जाते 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 क्या दिक्कत है भाई मैंने बोला जितना सीखे उतरा का में एक Redmi 7A और देख लेते हैं बयाअ 8A देख लिया 8A नजप में為 Detclin 6A, Let's see 5A 8A से 8A धेख ळेऊंगे नहीं हमने पड़ लिया है एक लिस्ट समझ लिया है कि नेस टाइम आगर तैम पार सज़कीट कमारे भे यह जरूर देख लेना है आपको दुस्तो यह देखना है वो 0 उन्ट का रेजिस्टर हटा कर कि वहाँ पर जी आ रहा है कि नहीं हा रहा है कि वहाँ पर सीपू से कनेक्ट होना बहुत जोरी है अगर जी आ नहीं आ रहा है तो आपको सीपू रिबॉल करना पड़ेगा सो आप नोटिस कीजेगा यहां पर यह हमने टच किया देखे यह 7a का मीन एंटी ना आ गया अब इसमें अगर हम बात करेंगे यहां पर तो आगे बढ़ाएंगे इसको तो यहां पर नोटिस कीजेगा यहां पर इन्होंने दोस्तों क्या किया गया है वो जो एक डिवाइडर दोस्तों जो दोस्तों में जोड़ा है सुटों दोस्तों हैँ समझ लिया बहुत शोटा हूँ जाता है खिर जोगड पूइन जोटा फिर्ट शोटらा हो काम काम को हो इसके जोड़ा यह 2000 तोनों यहां पर लिजतों एससे डिवाणी दिवादर किसर आप तो ठीक्र चेक करना है अब आपके दमाग में एक लाइन एड हो गई कि सर अगर मेरे पास अगर मेरे पास कोई और लाइन आती है तो मैं चेक कर लूँगा आटीना चेकलाइन जो की सीपु से करणेट होती है मनला वहां पर डिवाइडर रजिस्टर लगा हुआ है जो एंटीना से करेंट होकर सिपु से जा रहा है सेंस होकर जिस पर वोल्टेज हमारा एल्डियो से आ रहा है सो दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो बताएगा जरूर क्योंकि नॉलेज आपके लिए लेकर रहा हूं और क्लास के बाद ठक हारके फिर आपके लिए वीडियो बनाता हूं यह सोच किये कि आप लोगों को सिखा सको को सो प्लीज इस वीडियो को में लाइक किजे और मेरे चैनल को प्यार की और बस आपका प्यार चाहिए वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्काइब करकर जरू जाना क्योंकि अगला क्या सीखने मिल जाये पाता नहीं और वह कंटेन एक पेड़ कंटेन होगा तो ठैंक अभी तट कोई यूटुब में नहीं बताया हो क्या नाम था करने वाले हैं यहां CPU निकरला हूँ कोँ कोपोन है हुए यह भाईवन यही तक अभी आठिचका CPU निकालने बाले है लगत पिलिवbud झाल झाल झाल